Exercise 5.1 question number 3 ये दिया हुआ है, Identify which of the following pairs of angles are complementary and which are supplementary. यहाँ पर पाँच छः लगभग कुछ क्वेश्चंस दिए हुए हैं और सब में एंगल का मेजरमेंट दिया हुआ है, सब में दो दो एंगल का मेजरमेंट दिया हुआ है। हमको उसको सम करना है और ये बताना है कि वो एंगल का जो मेजरमेंट है वो complementary है या supplementary है। तो कैसे होगा, क्या complementary है क्या supplementary है, चलिए देखते हैं इसको वाइट बोर्ड में। सिक्स्थ का, सॉरी थर्ड का पहला क्वेश्चन दिया हुआ है 65 डिग्री और 111, सॉरी 115 डिग्री। यहाँ पर हमको पता करना है, फाइंड करना है कि ये जो एंगल है ये complementary एंगल है या supplementary एंगल है। तो supplementary आपको पता है supplementary क्या होता है, जब किसी एंगल का सम, दो एंगल का सम 180 हो तो वो supplementary हो जाता है, और अगर उसका सम 90 डिग्री हो तो वो complementary होता है। तो इसका सिर्फ सम निकालना है और सम निकाल के हम बता सकते हैं कि वो complementary है या supplementary है। तो यहाँ लिखेंगे sum of angles is equal to, यहाँ दोनों एंगल का मेजरमेंट लिखेंगे, ये होगा 65 प्लस 115। अगर इसको ऐड कर लेते हैं ये होगा 115 प्लस 65, 5 प्लस 5 10, 6 प्लस 1 7 प्लस 1 8, ये हो गया 1, ये आ गया 180 डिग्री। तो यहाँ लिख सकते हैं since sum of angles is 180 degree, therefore it is a supplementary. ठीक है, it is a supplementary angle. Her question में इस तरीके से आप लिख सकते हो। इसका सेकंड प्रॉब्लम देखते हैं। सेकंड प्रॉब्लम में क्या दिया हुआ है। सेकंड प्रॉब्लम का मेजरमेंट जो दिया हुआ है, एक है 63 डिग्री और दूसरा है 27 डिग्री। सेम यहाँ पर लिखोगे सम ऑफ angles, ठीक है, सम ऑफ angles हो जाएगा 63 प्लस 27, ये आएगा आपका 90 डिग्री। आप यहाँ ऐड कर लोगे 63 और 27, ये होगा 3 प्लस 7 10, 6 प्लस 2 8 प्लस 1 9, ठीक है, 90 डिग्री। तो आप बोल सकते हो it is a complementary angle. ठीक है, आगे बढ़ते हैं, इसका थर्ड प्रॉब्लम देखते हैं। थर्ड में क्या दिया हुआ है, थर्ड दिया है 112 और 68 डिग्री।
112 डिग्री 68 डिग्री। यहाँ पर फिर से सम निकालेंगे, सम ऑफ angles ये होगा 112 प्लस 68। आप ऐड कर लो 112 और 68 को अगर ऐड करते हैं ये होगा 8 प्लस 2 10, 6 प्लस 2 8 और ये 1 आ गया 180 degree. Therefore it is a supplementary angle. ठीक है, फोर्थ का देखते हैं। फोर्थ में दिया हुआ है थर्टी, 130 डिग्री और 50 डिग्री, 130 और 50 डिग्री। अगेन यहाँ पर भी सम ऑफ angles ये हो जाएगा 130 प्लस 50, ये आएगा 180 डिग्री। और 180 डिग्री supplementary एंगल होता है, therefore it is a supplementary. ठीक है, तो इस तरीके से आपको हर प्रॉब्लम में करना है। प्रॉब्लम देखते हैं। फिफ्थ में दिया हुआ है 45 डिग्री और 45 डिग्री। यहाँ पर भी सम निकालेंगे दोनों angles का। Sum of angles is equals to 45 degree plus 45 degree, 45 plus 45 हो गया 90 degree, therefore it is a complementary angle. ठीक है, complementary एंगल। और उसके बाद लास्ट में दिया हुआ है 80 प्लस 10, सिक्स्थ क्वेश्चन है 80 डिग्री और 10 डिग्री। यहाँ पर अगर सम निकालेंगे दोनों का, sum of angles is equals to 80 plus 10, ये हो गया 90, अगेन ये भी हो गया complementary. ठीक है, इस तरीके से आपको, अ, दो एंगल को ऐड करके आपको बताना है कि वो supplementary है या complementary. ये हो गया एक्सरसाइज 5.1 का थर्ड प्रॉब्लम।